दोस्तों नमस्कार, bejodjoda.com के यूट्यूब चैनल पर आपका फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है। आज हम एक ऐसे ठग के बारे में आपसे बात करने जा रहे हैं, इस उसकी कहानी सुनाने जा रहे हैं जिनके बारे में आपने सुना होगा और आपको आश्चर्य भी हुआ होगा, लेकिन उनके लाइफ के कितने फैक्ट्स हैं, कितने सही हैं, क्या है क्या नहीं है, वो सब का चिट्ठा आज हम यहाँ पे खोलेंगे आपके सामने में। आज हम आपको बताएंगे कहानी नटवरलाल की, जिसे उनके गांव में लोग Mr. Natwarlal के नाम से जानते हैं और जिसने तीन बार ताजमहल को बेच दिया। एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन तीन बार ताजमहल को बेच दिया है। आइए शुरू से शुरू करते हैं कहानी। Bihar की राजधानी पटना से लगभग 150 किलोमीटर दूर एक गांव पड़ता है जीरादेई। इस गांव को लोग आज़ाद भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के गांव के नाम से भी जानते हैं। जीरादेई जिस ज़िले में आता है उस ज़िला का नाम है सिवान। अब जब बात सिवान की होती है तो लोग इसे मशहूर बाहुबली नेता और गैंगस्टर मोहम्मद शहाबुद्दीन के ज़िले के तौर पर भी जानते हैं। ये वही शहाबुद्दीन है जिसने तीन भाइयों को सरेआम बीच सड़क पर तेजाब से नहलाकर मार डाला था। मोहम्मद शहाबुद्दीन अभी उम्र कैद की सज़ा काट रहा है। खैर, इस पर हम कभी अलग से बात करेंगे, लेकिन आज बात होगी उस शख्स की जिसने अपने कामों से या फिर ऐसे बोले कि अपने कारनामों से प्रशासन और सरकार की नींदें उड़ा दी थी। वो शख्स कोई और नहीं बल्कि मिथलेश कुमार श्रीवास्तव उर्फ Mr. Natwarlal था। जी हाँ, उनके नाम के आगे मिस्टर लगाना इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि उनके गांव वालों को सिर्फ नटवरलाल कहना अच्छा नहीं लगता। इसकी क्या वजह है, यह बात आपको हम आगे बता रहे हैं। अब कहानी शुरू से शुरू करते हैं। मिथलेश कुमार श्रीवास्तव का जन्म साल 1912 में जीरादेई के निकट बांगरा गांव में हुआ था। अपने भाई बहनों में वो सबसे बड़े थे और वकालत की पढ़ाई भी कर चुके थे। हालांकि वो एक बार मैट्रिक में फे-, में फेल हो चुके थे, लेकिन बावजूद इसके वो मेहनत किए और, और वो यह डिग्री हासिल किए। उनकी ज़िंदगी आराम से गुजर रही थी, लेकिन अभी-अभी कुछ हुआ। हुआ ये कि उनके एक पड़ोसी उनको एक बैंक का डिमांड ड्राफ्ट दिए और बोले कि मिथिलेश जाओ बैंक से मेरा पैसा निकाल लाओ। मिथिलेश ने वो देखा और उसने ऐसे ही साइन करने की कोशिश की। बाद में उसने देखा कि ये तो हूबहू साइन हो गया। यहीं से उसका खुराफाती दिमाग चला और वो फर्जी साइन करके उनके बैंक से चार हज़ार रुपये और निकाल लिए। जब खाते के मालिक को इस बात की जानकारी हुई तो वो बैंक मैनेजर से इस बात की शिकायत की। जवाब में बैंक मैनेजर ने बताया कि ये वही लड़का है जिसे आपने पहली बार पैसे लेने के लिए भेजा था। पड़ोसी समझ चुका था कि यह मिथिलेश का ही काम है और यहाँ से कहानी शुरू होती है मिथिलेश कुमार श्रीवास्तव से Mr. Natwarlal बनने की। उसके बाद natwarlal घर से भाग गए और पहुंच गए कलकत्ता, जो अब जिसका नाम अब कोलकाता है। कलकत्ता में वो पढ़ाई भी कर रहा था और साथ ही एक सेठ के बेटे को ट्यूशन भी दे रहा था। किसी काम के लिए जब नटवर ने सेठ से पैसे मांगे तो सेठ ने उसे पैसा नहीं दिया और नटवर का एक महत्वपूर्ण काम रह गया। इस बात से आहत होकर नटवर ने सेठ को सबक सिखाने की ठानी और कॉटन के किसी बिजनेस में लगभग साढ़े चार लाख रुपए का चूना लगाया और कलकत्ता से भाग गया। अब उनका नौकरी करने का मन बिल्कुल भी नहीं था, क्योंकि उसने एक नई दुनिया को देख लिया था। नकली साइन करना उसके बाएं हाथ का खेल था और वो उस खेल का पक्का खिलाड़ी, और यही उसकी सबसे बड़ी ताकत भी थी। साथ में फर्राटेदार अंग्रेजी बोलना और भेष बदलना उन्हें बखूबी आता था। साथ ही आत्मविश्वास से लबालब भरा हुआ और अखबारों के माध्यम से दुनिया भर की घटनाक्रम पर नज़र रखना, यानी कि इनमें से एक भी गुण का किसी में होना उसकी ताकत बन सकती थी। लेकिन यहाँ तो natwarlal सर्वगुण संपन्न था। उनके ठगी के सैकड़ों किस्से मशहूर है, लेकिन जो रिकॉर्डेड है और जिनके होने के सबूत हैं वो कुछ ही हैं। इनमें से जो सबसे मशहूर किस्सा है वो हम आपको यहाँ अभी बता रहे हैं। ये उस समय की बात है जब केंद्र में नारायण दत्त तिवारी वित्त मंत्री थे और राजीव गांधी प्रधानमंत्री थे। दिल्ली के दिल में स्थित कनाट प्लेस के सुरेंद्र शर्मा की घड़ी की दुकान में natwarlal जाता है और खुद को वित्त मंत्री का पीएस यानी कि पर्सनल सेक्रेटरी बताता है और कहता है कि कल प्रधानमंत्री राजीव गांधी कुछ विदेशी मेहमानों के साथ एक मीटिंग करेंगे और साथ में दावत भी होगी। दावत के बाद प्रधानमंत्री उन सभी मेहमानों को तोहफे में घड़ी देना चाहते हैं, तो मुझे आपकी दुकान से तिरानवे घड़ियां चाहिए। दुकानदार को पहले तो इस आदमी की बातों पर शक हुआ, लेकिन प्रधानमंत्री का नाम और एक साथ इतनी घड़ियां को घड़ियों को बेचने के लालच से खुद को रोक नहीं पाया। अगले दिन वो आदमी घड़ी लेने दुकान पहुंचा। दुकानदार को घड़ी पैक करने की बात कह एक स्टाफ को अपने साथ नॉर्थ ब्लॉक, नॉर्थ ब्लॉक वो जगह है जहां प्रधानमंत्री से लेकर बड़े-बड़े अफसरों का ऑफिस होता है। तो दुकानदार को घड़ी पैक करने की बात कहकर एक स्टाफ को अपने साथ वो नॉर्थ ब्लॉक ले गया। वहां उसने स्टाफ को भुगतान के तौर पर बत्तीस हजार आठ सौ उनतीस रुपये का बैंक ड्राफ्ट दिया। दो दिन बाद जब दुकानदार ने ड्राफ्ट जमा किया तो बैंक वालों ने बताया कि वो ड्राफ्ट फर्जी है। फिर दुकानदार को समझ आया कि वो आदमी natwarlal था और उनका चूना लग चुका है। और इसके बाद वो फिर कभी नहीं रुका। ठगी में natwarlal इतने शातिर था कि उसने तीन बार ताजमहल, दो बार लाल किला, एक बार राष्ट्रपति भवन और एक बार संसद भवन तक को बेच दिया था। राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद के फर्जी साइन करके natwarlal ने संसद को उस समय बेचा था जिस समय वहां पे सारे सांसद अंदर मौजूद थे।
कहते हैं कि नटवरलाल के बावन नाम थे, उसी में से एक था नटवरलाल, और इसी नाम से वो मशहूर भी है और इसी नाम से उनको दुनिया जानती भी है। अब सवाल यह है कि वो इन इमारतों को बेचते कैसे थे और उन्हें खरीदता कौन था? जवाब यह है कि वो इन सभी इमारतों को सरकारी अफसर बनकर बेचता था और खरीदने वालों में विदेशी होते थे। नटवर किसी रईस विदेशी को पकड़ता और उनको इमारत को बेचने का प्रपोजल देता। साथ ही वो संबंधित इमारतों के सभी कागजात भी तैयार रखते थे। सभी कागज बाकायदा सरकारी स्टैंप के साथ होता था, जिसमें open space, building area, basement, garden, hall इत्यादि सब कुछ का ब्यौरा होता था। साथ ही संबंधित अधिकारी का हस्ताक्षर भी, जो वह खुद ही करता था। यह देखकर विदेशी को भी विश्वास हो जाता था और वो डील करने को तैयार हो जाते थे। अब सवाल यह है कि नटवरलाल ने किस किस को चूना लगाया, तो इसका जवाब में ये है कि नटवरलाल किस किस को चूना लगाया ये कोई रिकॉर्डेड नहीं है कि उसने इतने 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 लोगों को ठगा है। नटवरलाल नेता के साथ साथ देश के बड़े बड़े उद्योगपतियों को भी चूना लगाया था, कभी समाज सेवक के तौर पर, कभी किसी एनजीओ के नाम पर, तो कभी किसी और बहाने से। इन नामों में प्रसिद्ध बिजनेसमैन धीरूभाई अंबानी, रतन टाटा और बिरला जैसे नाम है। इतने सारे कारनामों को अंजाम देने के बाद अब नटवरलाल प्रतिदिन अखबारों की सुर्खियां बनने लगा था। वो अब अपना नाम अखबार में देखता था तो उसे अपने आप पर गर्व होता था, वो खुश होता था। नटवर अपने जीवन काल में आठ राज्यों में ठगी को अंजाम दिया, जिसमें Bihar, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, राजस्थान, दिल्ली, हैदराबाद, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र था। गिरफ्तारी कैसे कैसी हुई? जब नटवर का नाम आम लोगों में पॉपुलर हो रहा था तब बिजनेसमैन खास तौर से सचेत रहने लगे थे। ऐसे ही उनकी एक गिरफ्तारी कानपुर में हुई थी, जब वो एक ज्वेलर्स के दुकान में कुछ खरीदारी करने गया था। वो अपना तिकड़म भिरा ही रहा था कि दुकानदार को शक हो गया। वो नटवरलाल को उलझाए रहा और पुलिस को फ़ोन कर दिया। पुलिस आया और नटवरलाल गिरफ्तार हो गया। कितने मुकदमे दर्ज हुए होंगे और उनको कितनी सालों की सज़ा हुई होगी, अगर आप इस बात को सुनेंगे तो आपके उंगली दांतों तले आ जाएंगी। पूरे देश भर से नटवरलाल पर 150 से ज़्यादा मुकदमे दर्ज हुए, जिनमें सिर्फ 9 मुकदमे का ही फैसला आया था। अलग अलग फैसलों को जोड़कर देखें तो उन्हें कुल 109 सालों की सज़ा हुई थी, जिसमें से उन्हें सिर्फ एक ही मामले में बेल हुई थी, बाकी हर बार वो जेल से भागे ही थे। वो अपनी सज़ा के सिर्फ 20 साल ही जेल में गुजारे थे। यहाँ हम सिर्फ 20 साल ही क्यों कर रहे हैं ये आप समझ गए होंगे। उनका एक किस्सा है लखनऊ जेल वाला, जो बहुत मशहूर है। वो किस्सा ये है कि बात उस दौर की है जब नटवरलाल लखनऊ के जेल में बंद थे। उसी दौरान गांव के से उनके उसी दौरान गांव से उनकी पत्नी की चिट्ठी आती थी। नियम के अनुसार जेल में आने वाले और जेल से जाने वाली चिट्ठियां सेंसर्ड होती है। मतलब ये हुआ कि चिट्ठी को पहले जेल के अधिकारी पढ़ते हैं, फिर उसे अंदर या बाहर ले जाने की अनुमति होती है।
लखनऊ में natwarlal के नाम से सात आठ चिट्ठियां आ चुकी थी, लेकिन natwarlal ने अब तक एक भी चिट्ठी का जवाब नहीं दिया था। चिट्ठी में अक्सर पैसों की तंगी और खेती-बाड़ी का ना होना जैसी बात लिखी होती थी। अगली चिट्ठी जब आई तो जेलर ने खुद जाकर natwarlal को चिट्ठी दिया और बोला कि तुम्हारी पत्नी अब तक कितनी चिट्ठी लिख चुकी है, लेकिन तुमने उसका जवाब क्यों नहीं दिया। यह सुनकर natwarlal ने कहा कि साहब, मैं तो जवाब देना चाहता ही नहीं था, लेकिन अब जब आप कह रहे हैं तब मैं जवाब दे देता हूँ। natwarlal ने खत लिखा और जेल के डाकखाने में डाल दिया। जब अधिकारी ने उस चिट्ठी को पढ़ा तो उसमें लिखा था कि उसने अपने खेत के एक कोने पर कुछ गहने और पैसे गाड़े हुए हैं, हो सके तो वो निकाल लेना और अपना जीवन बसर करती रहना। यह पढ़कर जेल के अधिकारी के कान खड़े हो गए। फौरन ही जेल से लोकल पुलिस स्टेशन को फोन किया गया और मामले की जान-, जानकारी दी गई। लोकल पुलिस फौरन खेत में पहुंची और खुदाई शुरू कर दी। लगभग पूरा खेत खोदने के बाद पुलिस को कुछ भी हाथ नहीं लगा और वो बैरंग वापस आ गए। अगले ही दिन natwarlal ने फिर से एक चिट्ठी लिखा जिसमें उसने लिखा कि जेल में रहकर मैं तुम्हारी इतनी ही मदद कर सकता हूँ, अब शायद खेत तैयार हो गया होगा, तुम फसल की बुआई कर देना। चिट्ठी पढ़कर जेलर दंग रह गए और उन्होंने natwarlal के दिमाग की दाद दी। यह किस्सा अब सोशल मीडिया पर काफ़ी पुराना हो चुका है, लेकिन लखनऊ के जेल में यह अब तक रिकॉर्डेड है। कोर्ट के जज को कैसे चकित किया Mr. Natwarlal ने। अब तक natwarlal एक प्रचलित नाम हो चुका था, सब उनके चालाकी के कायल हो चुके थे। ऐसे ही एक सुनवाई के बाद जब कोर्ट में जज ने कहा कि तुम ये सब कर कैसे लेते हो, जवाब में natwarlal ने कहा कि अगर आप मुझे एक रुपये देंगे तो मैं आपको बताऊंगा। जज साहब उनको एक रुपये दे दिए। फिर natwarlal ने कहा कि मैं ऐसे करता हूँ, मैं कोई ठगी या फिर चोरी नहीं करता हूँ, मैं लोगों से पैसे मांगता हूँ और वो लोग मुझे दे देते हैं। मैंने आज तक किसी को धोखा नहीं दिया और ना ही किसी को कोई नुकसान किया है। natwarlal से Mr. Natwarlal बनने तक का उनका क्या सफ़र था, इसकी एक कहानी ये है कि एक बार जब इतने सारे कारनामों को अंजाम देने के बाद natwarlal तीन गाड़ियों के काफिले के साथ अपने गांव आए तो वह समस्त गांव वालों के लिए एक भोज का आयोजन किए। इस भोज में तरह तरह के पकवान बने थे। भोज के उपरांत वो सभी को सौ सौ रुपये भेंट दिए। वो गांव वालों का चहेता बन गए। दुनिया भले ही उसे ठग या कुछ और बुलाए, वो तो अपने गांव वालों के लिए मसीहा थे। इसीलिए लोग सम्मान से उन्हें Mr. Natwarlal के नाम से पुकारते हैं। natwarlal को साल उन्नीस सौ छियानवे में आखिरी बार दिल्ली स्टेशन पर देखा गया था, जब वो व्हील चेयर पर पुलिस वालों को चकमा देते हुए भाग गया था। उसके बाद से उसे अब तक किसी ने नहीं देखा है। natwarlal के साथ और क्या-क्या चर्चित हुआ।
जब natwarlal के कारनामे अपने चरम पर था, उसी वक्त साल उन्नीस सौ उन्यासी में लेखक निर्देशक राकेश कुमार ने Amitabh Bachchan को लेकर Mr. Natwarlal नाम की एक फिल्म बनाई थी, लेकिन उस फिल्म का सिर्फ नाम natwarlal के नाम पर था, उनके किसी भी कारनामों को फिल्म में टच नहीं किया गया था। साल 2005 में आई फिल्म बंटी और बबली में भी ठग द्वारा ताजमहल बेचे जाने का एक प्रसंग है। यह फिल्म भी ठगी पर ही आधारित है, जिसमें अभिषेक बच्चन और रानी मुखर्जी मुख्य किरदार में थे। उसके बाद साल 2014 में इमरान हाशमी स्टारर एक और फिल्म बनी थी राजा natwarlal, जिसके निर्देशक थे कुणाल देशमुख। इस फिल्म में उनके कारनामों की एक दो झलकियां दिखती है। natwarlal अगर आज होते तो कैसे होते वो? कहते हैं इंसान और वक्त, इन दोनों की तुलना एक साथ कभी नहीं करनी चाहिए। जब natwarlal आज से 40 साल पहले ऐसे कारनामे करते थे तो आज के दौर में वो टेक्नोलॉजी के माध्यम से क्या कुछ नहीं कर सकते थे। natwarlal जैसा ठग हिंदुस्तान ने ना पहले कभी देखा है और ना कभी देखेगा। ठगी की दुनिया का इकलौता लेजेंड है वो, अपने गांव वालों के लिए रॉबिन हुड है वो। साल 2009 में natwarlal के फैमिली मेंबर ने कोर्ट में अर्जी दिया कि अब natwarlal जिंदा नहीं है, इसीलिए उनके सारे फाइल्स बंद कर दिया जाए। कोर्ट को तो अभी सबूत चाहिए, लेकिन हमारा अंधा कानून ये नहीं जानता कि उनके जन्म के अब 110 साल होने को आ गए हैं। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की कहानी Mr. Natwarlal के बारे में, उनके ठगी के बारे में। अगर ये इसमें आपको कुछ छूटता हुआ दिख रहा है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिखें, और ये कहानी आपको पसंद आई है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही आने वाले अपडेट्स मोबाइल स्क्रीन पर पाने के लिए हमारे बेल आइकन को टच कर दें। Thank you so much.